जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। एक बार फिर आप सभी को Jobteria फैमिली में बहुत बहुत वेलकम, बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक टॉपिक है international organisation and their headquarters. इस टॉपिक से जो है क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके पेपर थर्ड में। पेपर थर्ड में इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ऐसे में ये टॉपिक को जो है आपको जो है यहाँ पे तैयार करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बिल्कुल इस वीडियो में इस टॉपिक को हम लोग कवर कर लेंगे और इससे अगर आपके शिफ्ट में भी क्वेश्चन आता है तो इससे आप इजीली बना सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो इजीली टैकल कर लेंगे, तो बने रहेगा वीडियो में अंत तक। और इस टॉपिक की बात करें तो दो क्वेश्चन यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ऐसे में इंपॉर्टेंट हो जाता है तैयार करना, चाहे आप वन टू फिफ्थ वाले कैंडिडेट हैं या फिर सिक्स टू एट वाले हैं, दोनों के लिए इक्वली इंपॉर्टेंस रखता है। तो बने रहेगा वीडियो में अंत तक। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख पाएंगे दोस्तों, देखिए ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था, where is the headquarter of UNESCO situated, यानी यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा पेरिस, फ्रांस में स्थित है। तो इस टाइप के जो है क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, तो इसीलिए बोल रहे हैं कि ये टॉपिक आपको जो है यहाँ पे कवर करना बहुत ज़रूरी हो जाता है और आपके भी शिफ्ट में ज़रूर ये एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे पूछा जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे W T O World Trade Organization, W H O World Health Organization, W M O, W I P O, I L O, I S O, I C R C, U N C T A A D, इन सभी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जो है आपका जिनेवा स्विट्ज़रलैंड है। क्या है? जिनेवा स्विट्ज़रलैंड, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड है। इन सभी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्ज़रलैंड है, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन इस तरह पूछ लेगा, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आंसर देना है जिनेवा स्विट्ज़रलैंड। डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो जिनेवा स्विट्ज़रलैंड। I L O का हेडक्वार्टर कहाँ है, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड। साथ ही साथ डब्ल्यू एच ओ में काफ़ी ये भी क्वेश्चन आता है कि इसका जो है एस्टेब्लिश कब किया गया था, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो डब्ल्यू एच ओ का जो है स्थापना 1948 में हुआ था। साथ ही साथ I L O का जो है स्थापना भी पूछ लिया जाता है, जो कि है इसका अगर फुल फॉर्म देखिएगा तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना जो की गई थी 1990 को की गई थी। तो याद रखिएगा सारे जो है ये ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्ज़रलैंड है।
नेक्स्ट आप यहाँ पे देख पाएंगे आई ए ई ए यानी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर जिनेवा ऑस्ट्रेलिया है, सॉरी वियना ऑस्ट्रेलिया है। क्या है? वियना, वियना ऑस्ट्रेलिया है, ध्यान रखिएगा। ओपेक यानी organisation of the petroleum exporting count का ऑर्गेनाइजेशन जो है आपका वियना ऑस्ट्रेलिया है। यू एन आई डी ओ का हेडक्वार्टर है आपका वियना ऑस्ट्रेलिया। तो ध्यान रखिएगा इन तीनों ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रेलिया है। नेक्स्ट आ जाता है यूनेस्को। यूनेस्को यानी United Nations Education Scientific and Cultural Organisation, इसका जो हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस है। क्या है? पेरिस फ्रांस में है। और पूछ लिया जाए यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी तो 1945 में हुई थी, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका डी ई सी डी यानी organisation of economic cooperation and development, इसका जो है ऑर्गेनाइजेशन भी पेरिस फ्रांस ही है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे देखिएगा यू एन ओ यानी यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। यूएनओ को, यूएनओ का स्थापना जो हुआ था 1945 में हुआ था और इसका भी हेडक्वार्टर है आपका New York USA, New York city में है, न्यूयॉर्क में है इसका हेडक्वार्टर। यूनिसेफ, यूनिसेफ यानी यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड का भी हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क यूएसए में है। यूएनएफपीए का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका भी है न्यूयॉर्क यूएसए। नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे देख पाएंगे Amnesty International, Commonwealth of Nations, International Maritime, Maritime Organisation जिसको हम लोग बोल देते हैं आईएमओ। तो आईएमओ का हेडक्वार्टर पूछे, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस का हेडक्वार्टर पूछे, एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर पूछे तो ये है आपका लंदन जो कि यूके में है, लंदन यूके इसका हेडक्वार्टर पड़ेगा। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ अदर ऑर्गेनाइजेशन आ जाता है आई सी जे मतलब the international court of justice, इसका जो हेडक्वार्टर है आपका ये आपका हो जाता है हैग नेदरलैंड, हैग नेदरलैंड में इसका जो है हेडक्वार्टर है आई सी जे का। नेक्स्ट है आपका F A O food and agriculture organisation और इसका हेडक्वार्टर है रोम, रोम सिटी यानी रोम में है, ध्यान रखिएगा। फिर है आपका नाटो और इसका जो है यहाँ पे अगर देखिएगा नाटो है, नेक्स्ट आ जाता है नाटो। नाटो का जो है यानी नाटो यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रेस्टी ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम, इसका जो है हेडक्वार्टर है।
नेक्स्ट है आपका सार्क। सार्क का हेडक्वार्टर है आपका, इसका फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Corporation, Kathmandu, जो कि नेपाल में है। यानी सार्क का हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में है। नेक्स्ट है आपका ASEAN. ASEAN it means Association of South East Asian Nation, इसका हेडक्वार्टर जकार्ता, जकार्ता में है। ध्यान रखिएगा, जकार्ता में हेडक्वार्टर किनका है? एशियन का है। एपेक, एपेक का हेडक्वार्टर कहाँ है? सिंगापुर में है। कहाँ है? Singapore. APEC means Asia Pacific Economic Corporation, जिसका हेडक्वार्टर है आपका सिंगापुर में। फिर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, इसका जो हेडक्वार्टर है बर्लिन जर्मनी में है। तो ये सारे जो थे दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन थे और उसके इम्पोर्टेंट जो है उससे रिलेटेड उनके जो है हेडक्वार्टर यहाँ पे हम लोगों ने देखा। और यही सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इतने में से ही कोई ना कोई क्वेश्चंस आपके शिफ्ट में पूछा जाएगा, तो डेफिनेटली आप इसको अब कर सकते हैं। तो आई होप सो कि वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.